मैंने खरीदा है ये प्राइवेट जेट और इसे क्रैश भी कर दिया। एक रेस्क्यू टीम को लगभग 31 घंटे लगते हैं किसी भी प्लेन क्रैश के सर्वाइवर्स को ढूंढने के लिए। और अब मैं और बॉयज मदद के आने तक आम दुनिया से बिल्कुल अलग इस जंगल वाले इलाके में फंस गए हैं। ठीक है, अब देखते हैं यहाँ कितना नुकसान हुआ है।
मुझे कुछ वाटर बॉटल्स दिख रही है। मुझे पता है यहाँ बहुत प्यास लगने वाली है।
ओ देखो, वो दो पायलट्स को तनख्वाह देते, पर अब जरूरत एक ही है, इसलिए फ्लाइट्स इतनी महंगी होती हैं।
क्रिस, मुझे खाने की चीजें मिली हैं,
क्या?
तो एक बिल्कुल आम प्लेन की तरह ये सब भी बेकार है। इसे बचा के रखते हैं, बाद में खाएंगे।
पर मुझे अभी भूख लगी है।
<laughs> सारे सामान को प्लेन के विंग पर रखते हैं।
यहाँ पर रुकने में बहुत मजा आएगा।
<laughs>
जितना खाना और पानी एक आम प्राइवेट जेट में रखा जाता है, जिंदा रहने के लिए हमारे पास उतना ही है। इस छोटे से प्लेन पर ज्यादा खाना और पानी नहीं है। अब हमें एक स्ट्रेटेजी बनानी चाहिए। कुछ लोग एरिया को चेक करेंगे और बाकी लोग खाना पानी को संभालना और छत वगैरह के बारे में देखेंगे।
चलो प्लेन के इन पीसेस को इकट्ठा करते हैं।
जितनी ज्यादा देर लगाएंगे उतना ही कम काम करना पड़ेगा।
हाँ, बिल्कुल सही।
इसे धकेलते हैं, फिर एक टेंट जैसा कुछ बन जाएगा। ओ
ये काम कर गया।
नहीं सही है, मैं यही तो करना चाहता था।
हम आखिर यहाँ क्या ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं?
मुझे नहीं लगता एक्सप्लोर करके कुछ होता है। <laughs>
हाँ, क्या फर्क पड़ता है। ये किसी मूवी सीन जैसा लग रहा है ना?
ऐसा लग रहा है कि हम जुरासिक पार्क में हैं और वहां पर तो एक डायनासोर भी है।
हाँ, बिल्कुल सही कहा। ओह हाँ, क्या यही हमारा नया घर है? ये तो शानदार है। इन्होंने सच में कमाल कर दिया। लगता है ज्यादा पानी नहीं बचा।
मैं 4 बॉटल पीने वाला हूँ, उससे ज्यादा नहीं।
तुम पानी पी रहे थे?
हाँ, प्यास लग रही है।
राशन का क्या हुआ?
अभी और भी चीजें हैं।
नाइस। क्या यार, ये सब काम मुझे नहीं जमता। बहुत सारी लकड़ियां जमा करनी है। ओह, ये जगह तो डरावनी है। तुम्हें वापस जाने का रास्ता तो याद है ना? शायद हम खो गए हैं।
गाइस, मुझे एक फायर पिट मिला है।
ओह, ये क्या है? क्या तुमने प्लेन का इंजन उखाड़ा है? वैसे ये एक परफेक्ट फायर पिट है। तुम सबसे होशियार तो नहीं हो, पर तुमने कमाल कर दिया।
मुझे लगता है आग जलाने के लिए हमारे पास काफी लकड़ियां हैं।
जरा देखो तो, क्रिस दिमाग का इस्तेमाल कर रहा है।
हम सिर्फ जिंदा नहीं रह रहे बल्कि फल फूल रहे हैं।
मेरे पास एक आइडिया है। ट्रिक, मुझे वो ड्रोन देना। ट्रिक इसे ड्रोन शॉट लेने के लिए लाया था, पर उसने ये नहीं सोचा कि मैं इस ड्रोन की मदद से इस जगह का मुआयना करूंगा। ब्रो, यहाँ बस पेड़ ही पेड़ हैं। क्या लडविग इसकी आवाज सुन पाएगा? ये बहुत ही
वो डरा हुआ है।
ये ड्रोन की आवाज है क्या?
सच में?
शायद वहां से आ रही है। इस तरफ है। यार मैं रास्ता भटक गया। <laughs> कार्ल, क्रिस,
ठीक है। यहाँ भी पेड़, यहाँ भी पेड़। ओ रुको, वो क्या है? ओ my God, वो पानी है। वो तो पानी है। देखो मुझे क्या मिला।
ये तो एक नदी है।
जरा रुको, ये नदी जाती कहाँ है?
कार्ल,
क्या ये लडविग की आवाज थी?
क्या वो लडविग है?
हेलो,
ठीक है कार्ल, मैं ड्रोन के मजे ले रहा हूँ, तुम जाओ लडविग को बचाओ।
लडविग चिल्ला रहा है।
कार्ल,
वो कहां पर है? क्या वो जंगल में है?
कहाँ हो तुम? Ludwig, Carl, Carl, Carl.
Ludwig! Oh my God, तुम मजाक कर रहे हो?
ये तो कुछ भी नहीं है।
ये अच्छी लकड़ियां हैं।
अरे ये तो बैग में भी नहीं था यार।
क्या? मुझे तो लगा
जरा उस लकड़ी को संभाल कर।
हमें एक मीटिंग करनी चाहिए जिमी। लुडविग वहां पर खो चुका था और जब मैंने उसे ढूंढा तो उसके पास 8 लकड़ियां थी।
ओके, इतनी लकड़ियां काफी रहेंगी।
इतनी लकड़ियां काफी हैं यार।
वो 1 घंटे के लिए वहां था।
अब सिचुएशन ये है कि ये विंग कभी भी गिर सकता है और थोड़ा सा ही पानी बचा है, और जब हेलीकॉप्टर हमें यहाँ बचाने के लिए आएगा तो उसके लैंडिंग के लिए हमने हेलीपैड भी नहीं बनाया है। जानता हूँ सब सोने के मूड में है, पर अभी भी याद आया हमारे पास फ्लेयर गन है।
हेल्प!
ओह वाओ, रुको, क्या वो नीचे आने वाली है? हम मरने वाले हैं। ओह कोई बात नहीं, और एक बार। ओह, आखिरी शूट करने से पहले सोच लो, अगर सच में उसकी जरूरत पड़ी तो।
लेकिन हमें फ्लेयर क्यों लगेगी?
<laughs> इस ड्रोन के अंदर एक थर्मल कैमरा भी है, इसलिए हमने विज्ञान के लिए कुछ टेस्ट करने के बारे में सोचा।
चलो मैं सुसु करके एक मैसेज लिख देता हूँ।
ठीक है, हम तैयार हैं। वो मैसेज थोड़ा साफ साफ लिखना।
वो डरा हुआ है।
ओह my God, <laughs>
सच में
हमें उसका सुसु दिखाई दे रहा है।
मैंने अपना नाम लिखा है।
हमें दिखाई दे रहा है।
ओह my God,
हाँ, देख सकते हैं।
Oh my God!
oh my God,
मैं लिखने वाला था कि आपके चैनल को SUBSCRIBE करो, लेकिन उतना ईंधन नहीं था मेरे पास। हाँ, पिछले 6 घंटों में ये पहली पानी की बोतल है।
क्रिस, तुम्हें भूख लगी है?
क्या लगता है तुम्हें तारीख? नहीं मतलब किस तरह का सवाल है। बेशक भूख लगी है, किसी ने खाना नहीं खाया यहाँ।
चैलेंज अभी आधा भी पूरा नहीं हुआ है और डिहाइड्रेशन से सबका दिमाग घूम गया है।
अभी हवाओं में क्या है पता है? सिर्फ मच्छर। <laughs>
दोस्तों मुझे अभी पता चला हम शायद अपनी कनेक्टिंग फ्लाइट मिस कर देंगे।
दोस्तों मुझे अभी पता चला हम शायद अपना कनेक्टिंग फ्लाइट मिस कर देंगे। <laughs> ये सब अभी किसी और लेवल पे जा रहा है यार।
अब मुझे इसमें मजा नहीं आ रहा है।
<laughs>
4 बजे हैं और मैं अभी तक सो नहीं पाया हूँ। यहाँ जमा देने वाली ठंड है। पिछले 6 घंटों में मेरी पूरी शक्ति खत्म हो गई है और मैं कांप रहा हूँ।
कल रात सबकी नींद कैसी हुई?
मैं प्लेन की गलत साइड पर था।
कल रात ठंड बहुत ज्यादा बढ़ गई थी, इसलिए हम सब यहाँ आग के पास आकर सो गए।
हमारे पास खाना कितना बचा है?
कुछ भी नहीं,
बस नट्स के 10 पैक्स बचे हैं।
सच में?
सिर्फ पीनट्स ही बचे हैं।
याद है ना जब मैं ड्रोन के साथ खेल रहा था, हमने वहां पर एक नदी देखी थी और हमें नहाना भी तो है और किसी के पास पानी भी नहीं है और ऊपर से लडविग।
मैं 4 बॉटल पीऊंगा।
शायद हमें उस नदी को ढूंढना चाहिए।
नदी की ओर, हम जंगल से होते हुए नदी की ओर जा रहे हैं। तुम्हें याद रखना चाहिए कि मैं जंगल में पला बढ़ा हूँ। इन पेड़ों की रूट्स पानी से धुली हुई हैं, मतलब हम नदी के नजदीक ही हैं।
गाइस मुझे कुछ सुनाई दे रहा है।
हाँ क्रिस, वो नदी बहुत ही पास लग रही थी।
हम बस वहां पहुंच ही गए हैं।
मैं क्रिस की आवाज में कुछ बोलूं? ये देखो मेरे पीछे पीछे आओ।
मुझे आंखों के सामने होते पर्पल डॉट्स दिख रहे हैं, पर नहीं पता कि ये नेट्स हैं या डिहाइड्रेशन।
हा हा हा, मैं इस नदी का पानी नहीं पी सकता।
ओए, फिशिंग पोल्स!
ओहो,
सच कह रहा हूं, हमने इन्हें यहां नहीं रखा है। ये पानी पीने या नहाने लायक बिल्कुल नहीं है।
पता नहीं।
सर में दर्द है, मैं डिहाइड्रेटेड हूं और क्रिस बस आगे बढ़ते जा रहा है।
हमें आगे बढ़ते रहना चाहिए।
शायद हमें इन्हें छोड़कर प्लेन के पास चलना चाहिए।
नहा लेता तो अच्छा होता यार।
हाँ,
अरे ये क्या?
अमेरिका के जंगलों में ऐसी चीजें क्यों देखने को मिलती हैं?
ओह, ये माउंटेन ड्यू कितना पुराना होगा?
ओह my God, ये कितना गंदा है। यहाँ एक मधुमक्खी है।
ओ, चलो चलो बाहर निकलते हैं।
ठीक है, उसे स्प्रे करो, स्प्रे करो।
मैं संभाल लूंगा।
ओके, हम बग स्प्रे लाए हैं।
भागो।
मैं किसी क्रैश साइट पे जाने के लिए इतना एक्साइटेड कभी नहीं हुआ।
हम वापस आ गए।
तुम्हें कुछ सुनाई दिया?
मुझे चीख सुनाई दी।
क्या तुम नदी के देवता हो?
हाँ, मैं नदी का देवता हूँ, इसलिए मेरे पास ये छड़ी है। इससे मेरे अलग अलग 18 रूप बन सकते हैं। तुम लोग कुछ काम कर रहे हो या नहीं?
क्रिस तुम आ गए।
मैं क्रिस नहीं हूँ, नदी का देवता हूँ।
मैं बुरी तरह से डिहाइड्रेटेड हूँ। उन्हें एक जेट प्लेन के अंदर ज्यादा पानी रखना चाहिए। जिंदा रहना बहुत मुश्किल हो जाता है जब होता है इतना पानी।
ये 24 घंटे रेगिस्तान में रहने से कितना मुश्किल है?
मुश्किल था, लेकिन तब हमारे पास पानी था।
ये 50 घंटे जंगल में रहने से कितना मुश्किल है?
उससे कुछ ज्यादा ही मुश्किल है,
क्योंकि वहां जंगल में हमारे पास पानी था।
जिंदा रहने के लिए पानी बहुत जरूरी होता है।
वो हेलीकॉप्टर आने वाला है भी या नहीं? मुझे नहीं लगता कि कोई हेलीकॉप्टर आने भी वाला है।
तो ऑफिशियली 30 घंटे हो चुके हैं। इसका मतलब 1 घंटा बचा है उस हेलीकॉप्टर को यहाँ आने में। मैंने सनस्क्रीन की 3 लेयर्स लगाई हैं और बग स्प्रे की 4 लेयर्स, लेकिन अभी भी हमें हेलीकॉप्टर लैंडिंग की जगह बनानी है।
जरा जल्दी करोगे? बस 1 घंटा बचा है।
तुम करना चाहोगे?
इसे काटने की जरूरत क्या है?
हम इसे जला भी सकते हैं, तब ये पूरी जगह साफ हो जाएगी। थियोरेटिकली देखा जाए हम फायर एक्सटिंग्विशर की बॉर्डर के अंदर की घास को आसानी से जला पाएंगे।
ये एक बेकार आइडिया है।
तो तुम एच कैसे बना रहे हो क्रिस?
आग की मदद से।
फायर! मैंने उसे बुझा दिया।
और शायद अब वो आसानी से इस जगह पर हेलीकॉप्टर को लैंड कर पाएंगे।
पानी 10 घंटे पहले ही खत्म हो चुका है।
मैं तो बस घर जाकर नहाना चाहता हूँ।
लट, कम ऑन, तुम्हें मजा आया कि नहीं? सच कहना।
हाँ, बहुत मजा आया।
सही कहा।
बस हमारे पास खाना नहीं है, पानी नहीं है, नहा भी नहीं सकते।
मैं थक चुका हूँ।
बहुत मुश्किल है यार ये।
5 घंटों से एक घूंट भी पानी नहीं पिया है।
क्रिस, तुम्हें भूख लगी है?
तुम्हें क्या लगता है तरीक?
हाँ, लग तो रहा है।
वो क्या तुम्हें कुछ सुनाई दिया?
ओह my gosh,
कोई आ रहा है शायद। मुझे सुनाई दे रहा है। ओह my God!
ओह, हमें उन्हें बताना चाहिए कि हम लोग कहाँ हैं।
तो ये हमारा रेस्क्यू हेलीकॉप्टर, इसका मतलब है 31 घंटे पूरे हो चुके हैं। यहाँ, ठीक यहाँ पर,
हे, उस एज पर जो मैंने बनाया है,
यहाँ, इस तरफ, उस तरफ, हेलीपैड पर।
Yes! Oh my God!
31 घंटे, वो भी उस बेकार प्लेन में। मैं तो यहाँ से चला, गुड बाय। अब मैं थोड़ा पानी पीऊंगा और शावर लूंगा।
हम जा रहे हैं घर।
हम जा रहे हैं घर।
अब हम लेओवर्स को नेक्स्ट लेवल तक लेके जाएंगे।
नेक्स्ट लेवल तक ले जाएंगे।
मुझे पानी मिलेगा।
मैं बताता हूँ, मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ, हम लोग लेओवर्स को नेक्स्ट लेवल तक लेके जाने वाले हैं।
अरे बस भी कर यार।